सुबह के 5 बज चुके हैं, लगभग 5:30 के आसपास हो चुका होगा। अभी कल रात में हुआ यूँ कि बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी ड्राइव करते वक्त, तो हम कुर्ग पहुंचने के पहले 75 किलोमीटर पहले ही किसी जगह पर लॉज था, यहाँ पर हम रुक गए और लगभग 9:30 बजे के आसपास हमने चेक इन किया और अभी हम चेकआउट करके वापस कुर्ग के लिए निकल रहे हैं। और यहाँ पर हमको लगभग 800 रुपये का जो है रूम का जो है देना पड़ा फेयर। और अभी हम यहाँ से निकलेंगे, होपफुली कि विदिन 2 आवर्स हम वहाँ पे कुर्ग जो है पहुँच जाए, फिर वहाँ से हम अपना जो है सफ़र स्टार्ट करेंगे कुर्ग का। और जैसा कि हर बार निखिलेश ड्राइव करते हैं बाइक को, इस बार भी निखिलेश ड्राइव करेंगे। वो इसलिए क्योंकि वो बहुत सुपर पावर इंसान है, <laughs> उनके पास पावर बहुत ज़्यादा, एक पावर बैंक की तरह काम करते हैं वो, तो हमेशा एनर्जेटिक रहते हैं। तो अभी नौसिखिया है ड्राइविंग करने में, थोड़ा सा गड्ढे वड्ढे में ज़्यादा कुदाते हैं, बट काफ़ी एनर्जेटिक है। तो चलिए सफ़र में आगे बढ़ते हैं।
Yeah, see you guys.
तो दोस्तों हम कुर्ग पहुंच चुके हैं और आप बैक साइड में देख सकते हैं बहुत ही प्यारे प्यारे जो है स्टैचूज आपको दिखेंगे जानवरों के और भी कुछ चीज़ों के, पक्षी है बहुत सारे। ये पता नहीं कौन सी शॉप है जो शायद डेकोरेशन वाली ही चीज़ें जो है डेकोरेशन के लिए बनाती है। और अभी हम जो नेक्स्ट जो हमारा जो साइट है सबसे पहला जो हम जाने वाले हैं वो है Harangi Dam, जो बहुत ही खूबसूरत है Harangi Dam. और वहाँ जाने से समझ में आएगा एग्जैक्टली उसकी खूबसूरती कैसी है। उसके बाद नेक्स्ट हम जाएंगे दुबारे फॉरेस्ट, जहाँ पे हम एलिफेंट्स के साथ कुछ एक्टिविटीज़ करेंगे। जो बोलते हैं कि वहाँ पे जो एलिफेंट्स है वो काफ़ी मतलब खिलाते हैं अपनी सूंड में घुमा घुमा करके। अब देखते हैं कैसा होता है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं मैं अभी यहाँ कुर्ग के रास्ते पर खड़ा हूँ। ये छोटा सा घर है यहाँ पे, और यहाँ सामने जो है एक बोर्ड लगा हुआ है जिसमें सब डायरेक्शन दिया हुआ है कि यहाँ से माडिकेरी जो है 27 किलोमीटर्स है, दुबारे फॉरेस्ट जो है 12 किलोमीटर्स है, एबी फॉल्स जो है 34 किलोमीटर्स है, and Talakaveri is 69 and Bhagamandala is 61। ठीक, तो अभी हम पहले जाएंगे Harangi Dam जो यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है। तो यहाँ से सीधा जा करके हमको उसके लिए टर्न लेना है राइट एंड दुबारे फॉरेस्ट के लिए लेना है लेफ्ट। तो पहले हम हारंगी फॉरेस्ट जा रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि जो दुबारे फॉरेस्ट है जहाँ पे एलिफेंट की एक्टिविटीज़ होती है वो सुबह 9 बजे खुलता है और 11 बजे तक खुला रहता है, फिर शाम को 4 बजे खुलता है और जो 5 साढ़े 5 बजे बंद हो जाता है। तो चलिए पहले चलते हैं Harangi Dam. सो ये रास्ता है, हम सीधा जा रहे हैं और ये मोड़ है और यहाँ पे ये होटल पड़ रहा है साबी रुचि। यहाँ से हमको राइट टर्न लेना है हारंगी फॉल के लिए। This is the way. और यहाँ पे कुछ शॉप्स आपको देखने को मिलेगी।
In 200 meters, turn right.
Straight जाना है पूरा।
तो दोस्तों ये यहाँ से दिखने लगा है हारंगी रिजर्वायर लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छा। हम लगभग पहुँच ही गए हैं Harangi Dam. एंड ये हमने यहाँ से राइट टर्न लिया। After right turn we have reached to Harangi Dam. चलते हैं आगे। यस, हम पहुंच चुके हैं। ये साइड मुझे नज़र आ रही है। ओके, हारंगी रिजर्वायर, ये देखिए हम पहुंच गए हैं। एंड खुला हुआ भी है गेट। तो दोस्तों ये गेट है Harangi Dam का, इस तरह से। एंड अभी हम अंदर की तरफ एंट्री लेंगे। काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है ये एरिया, कुछ फोर्ट टाइप से भी बना हुआ दिख रहा है ऊपर। तो हम पहुंच गए हैं Harangi Dam के गार्डन में, और हर बार की तरह इस बार भी डैम देखना बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, और यहाँ पर तो खैर कोई पानी भी नहीं दिख रहा है, तो अब सिर्फ गार्डन ही देखने को नसीब होगा। तो चलिए मैं आपको गार्डन दिखाता हूँ।
ये डैम है जो अभी क्लोज्ड है, खुला नहीं है, तो पानी का फ्लो आपको दिखेगा नहीं। आप देख सकते हैं वहाँ पे ब्लैक कलर के बड़े बड़े जो है बैरियर्स रखे हुए हैं, लगे हुए हैं, जो कि पानी को रोक रहे हैं, पानी के बहाव को। इस तरह से डैम है और यहाँ पर पानी अभी पूरा ऑलमोस्ट सूखा हुआ है।